हेलो दोस्तों, आप सभी का Nitya Exam Pointer में स्वागत है। दोस्तों, आप सभी लोग बहुत अच्छे से, बहुत मन लगा के प्रिपरेशन कर रहे होंगे किसी न किसी एग्जाम की, ठीक है। लेकिन क्या होता है, कई बार कुछ ऐसी परिस्थितियां बनती हैं कि पढ़ाई में मन नहीं लगता या क्या कुछ, ठीक है ना, तो कुछ इंटरटेनमेंट भी कर लेना चाहिए। तो मैं आपको एक छोटी सी poem सुनाता हूं। देखिए क्या है कि अगर आप वास्तव में मन लगा के किसी भी चीज को पाने की कोशिश करते हैं, ठीक है, तो आप उसको जरूर पा जाएंगे, ऐसा मेरा मानना है। क्या है सुनिएगा। रख हौसला तुझे तो सब मुकाम मिलेगा। कोशिश करिए, शुरुआत करिए और उसके बाद हौसला रखते हुए काम करते रहिए। रख हौसला तुझे तो सब मुकाम मिलेगा, तू गर करेगा ख्वाहिश तो तुझे चांद मिलेगा। एक बार इतनी मेहनत करके खुद को इस लेवल पे लेके आइए कि आप जो चाहें वो मिल जाए आपको। मैंने इसी को इस बात में या इस लाइन में कहने का प्रयास किया है। फिर से सुनिएगा। रख हौसला तुझे तो सब मुकाम मिलेगा, तू गर करेगा ख्वाहिश तो तुझे चांद मिलेगा। तूफान में हो कश्ती तो भी घबराना नहीं तू, तूफान में हो कश्ती तो भी घबराना नहीं तू, रख जज्बे को उम्दा तुझे किनारा मिलेगा, रख जज्बे को उम्दा तुझे किनारा मिलेगा। अब देखिए, जब शुरुआत कर दीजिए तो समस्याएं आएंगी, मुसीबतें आएंगी, लेकिन उनसे आपको घबराना नहीं है, ठीक है। आपको निरंतर कार्य करते रहना है। कब तक? जब तक सफलता ना मिल जाए। तो सुनिएगा, गर मन से गया तू हार तो सदा हार मिलेगी, गर मन से गया तू हार तो सदा हार मिलेगी, कोशिश रहा करता तो सीख हर बार मिलेगी, कोशिश रहा करता तो जीत एक बार मिलेगी, तेरी सफलता की किरण फैलेगी एक दिन, तेरी सफलता की किरण फैलेगी एक दिन, मेहनत से अंततः तुझे बहार मिलेगी, मेहनत से अंततः तुझे बहार मिलेगी।
एक रोज, अब जब तुम सफल हो जाओगे तब देखिए क्या होगा। एक रोज तू बनेगा सबके लिए मिसाल, एक रोज तू बनेगा सबके लिए मिसाल, पर रखना तू अपने हृदय को सदा संभाल। देखिए, बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनके पास आज बहुत एडवर्स सिचुएशन होगी, ठीक है, और आप उस एडवर्स सिचुएशन में भी बहुत अच्छे से मेहनत कर रहे होंगे, और आप जिस दिन सफल होंगे ना, सफल होने के बाद ये एडवर्स सिचुएशन मत भूलिएगा। अगर ये आप याद रखते हैं तो आप जिंदगी में बहुत अच्छे इंसान बनेंगे। उसी बात को मैंने कहने की कोशिश की है, सुनिएगा। एक रोज तू बनेगा सबके लिए मिसाल, पर रखना तू अपने हृदय को सदा संभाल। छू जाए ना कहीं हवा तुझको तो अहम की, छू जाए ना कहीं हवा तुझको तो अहम की, इसलिए तू अपने आज को रखना सदा संभाल, इसलिए तू अपने आज को रखना सदा संभाल। बहुत बहुत धन्यवाद।